हाय दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे फास्ट ब्राउज़र के बारे में। दोस्तों ये जो ब्राउज़र है काफ़ी फास्ट है और आपके पास नेटवर्क कभी स्लो आती कभी फास्ट आती है, तो ये ब्राउज़र आपके लिए काफ़ी कमाल की बनने वाला है। दोस्तों ये ब्राउज़र है, आप टू जी बी नेटवर्क रहेगा तो आप इसमें भी the fast download कर पाएंगे और फास्ट कोई भी पेज वेबसाइट खोल पाएंगे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे UC Browser की बात करूँ तो UC Browser काफ़ी गलत है, क्योंकि दोस्तों आपका डेटा वगैरह लीक होने की चांसेस है और बहुत सारे ऐसे वेबसाइट के अंदर बताया गया है, तो उसे आप अनइंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि ये आप जो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर ये एप्लीकेशन आपके लिए काफ़ी बेस्ट होगा, तो ये एप्लीकेशन को यूज़ कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, जानना चाहते हैं ये ब्राउज़र के बारे में कि क्या क्या चीज़ आपको इसमें फंक्शन मिल जाती है, क्या फैसिलिटी मिल जाएंगे और कहाँ से इंस्टॉल करना और कैसे यूज़ करना। तो दोस्तों बस इस वीडियो को देखते रहे लास्ट तक, तो आपको मालूम पड़ जाएगा। जी हाँ, तो दोस्तों चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। मेरा नाम है सितारे, आप देख रहे Hoga toga YouTube चैनल। दोस्तों देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रखा हूँ, तो एप्लीकेशन का rits browser. जी हाँ, तो दोस्तों इस ब्राउज़र का लिंक मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसे क्लिक करके आप इसे इंस्टॉल कर लेना। चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि इस ब्राउज़र के अंदर क्या आपको मिल जाती है। दोस्तों ये ब्राउज़र आपके पास टू जी रहेगा ना तो एकदम फार के चलेगा, एकदम फास्ट चलेगा। डाउनलोड की बात करो तो मत पूछो, इतना फास्ट होगा डाउनलोड। जी हाँ, उसके बाद दोस्तों इस तरह से खुलने के बाद यहाँ पे बहुत सारा ऐसी कैटेगरी आ जाती है, जैसे लाइव टीवी देखना चाहते हैं वो भी यहाँ पे आपको मिल जाती है, यानी इंग्लिश में hindi में जो भी चीज़ करना चाहते हैं आप यहाँ पे कर सकते हैं। जी हाँ, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सर्च करना चाहते हैं, कोई भी ब्राउज़र सर्च करना चाहते हैं, यहाँ पे लिख लीजिए G double O G L E Google dot com. ठीक है, गूगल डॉट कॉम लिखने के बाद इस तरह से आपको फास्ट यहाँ पे आपको नज़र भी आता होगा कितना फास्ट यहाँ पे ओपन हो रहा है। उसका चलिए यहाँ पे तीन डॉट पे क्लिक कर देता हूँ। तीन डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारा चीज़ ऑप्शन आ जाती है, जैसे कि हिस्ट्री आ जाती है। हिस्ट्री में जो जो कौन कौन ब्राउज़र क्या क्या चीज़ वेबसाइट में सर्च की है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे होम पे चल जा सकते हैं, जैसे कि होम जाना चाहते हैं, एप्लीकेशन का जो होम होती है उसमें भी जा सकते हैं। उसके बाद साथ साथ दोस्तों इसमें न्यू टैप मिल मिल जाती है, उसका सर्चिंग मिल जाती है। डाउनलोड जो करेंगे तो यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा, यहाँ पे बहुत सारा चीज़ डाउनलोड होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सेटिंग की बात कर लेता हूँ कि सेटिंग में क्या कुछ मिल जाती है। जनरल में चले जाते हैं। जनरल में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि दोस्तों इसमें ब्लॉक ऐड मिल जाती है। जी हाँ, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे ऐसे वेबसाइट है कि दुनिया भर का ऐड डाल देता है, क्योंकि आप कोई भी एक सॉन्ग डाउनलोड करेंगे तो पचहत्तर को एडवर्टाइज ओपन हो जाती है, तो इसे आप सिंपल इसे बंद कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप और भी फास्ट खोलना चाहते हैं तो ब्लॉक इमेज आप बंद करेंगे तो आपका काफ़ी फास्ट ब्राउज़र ओपन होगा। जी हाँ, काफ़ी फास्ट यहाँ पे ब्राउज़र ओपन होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कलर भी मतलब कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड पे स्टोरेज में रखना चाहते हैं या मेमोरी में, वो भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो बहुत सारा चीज़ इसमें फैसिलिटी मिल जाती है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिख देता हूँ एक और सेटिंग है, बुक मेकर में सेटिंग में जाता हूँ तो यहाँ पे क्या कुछ मिल जाती है, आपको कुछ नहीं मिलता है इसमें। आप डिलीट करना चाहते हैं ऑल जो आप सेव करते हैं ब्राउज़र का जो भी डेटा आपको सेव करते हैं तो उसे आप डिलीट भी कर सकते हैं। जी हाँ, उसके बाद साथ साथ दोस्तों डिस्प्ले सेटिंग में जाता हूँ तो डिस, डिस्प्ले सेटिंग में यहाँ पे आपको लिख, लिखा हुआ है हिडन ब्राउज़र लिखा, फुल स्क्रीन, जो फुल पर्दा करना चाहते हैं फुल स्क्रीन होना चाहिए वो भी कर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा चीज़ ऑप्शन मिल जाती है, अपने अनुसार से चेक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऐप थीम्स में करना चाहते हैं तो ऐप थीम्स कर सकते हैं, ब्लैक डार्क जो भी करना चाहते हैं कर सकते हैं। सबसे अच्छा दोस्तों इसमें लगा ब्लैक करना कर लीजिए, या आपका रोशनी भी, आपका आँख का रोशनी भी कम लगेगा और उसके बाद दोस्तों बैटरी भी बचावत होगा, तो ये आपके लिए काफ़ी यूज़फुल है। उसके बाद दोस्तों प्राइवेसी सेटिंग में जाता हूँ तो प्राइवेसी सेटिंग में क्या कुछ मिलती है तो वहाँ पे चेक कर लेता हूँ। प्राइवेसी सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं क्या कुछ मिल रहा है। यहाँ पे block three D personal cookies आप अनेबल करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हैं, या दोस्तों यहाँ पे डेटा क्लियर करना चाहते हैं, हिस्ट्री वगैरह कुकीज़ को हिस्ट्री क्लियर वगैरह करना चाहती है वो आप कर सकते हैं। जी हाँ, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे और भी बात करें एडवांस में जाता हूँ तो एडवांस सेटिंग में क्या कुछ मिलता है तो यहाँ पे अलाउ भी कर सकते हैं, जो भी नोटिफिकेशन चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इनकमिंग मोड भी कर सकते हैं, रीस्टार्ट भी कर सकते हैं, बहुत सारा चीज़ इत्यादि आपको मिल जाती है इस ब्राउज़र के अंदर। और दोस्तों ये ब्राउज़र कितने एम बी का मिलेगा आपको, तीन एम बी की मिलेगा, मैक्सिमम आपको तीन एम बी का ब्राउज़र मिलेगा। तो दोस्तों तीन एम बी का और UC Browser कम से कम आपको तीस या चालीस एम बी की मिल जाती है। और उस ब्राउज़र के अंदर काफ़ी इलीगल मतलब आपका डेटा वगैरह लॉस भी मतलब किसी को दे भी देता है, मतलब लीकेज हो जाता है। तो मेरे हिसाब से वो ब्राउज़र को अनइंस्टॉल कीजिए और ये इस ब्राउज़र को यूज़ कीजिए। मैं लिंक दे दूंगा, क्लिक करके आप इंस्टॉल करके बड़ी मज़ा उठा सकते हैं और फास्ट यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ये वीडियो अपने एंड्रॉयड वाले फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। और हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में घंटी को दबाना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, कोई चार्ज नहीं लगता है। अगर आपके मन में कुछ भी सवाल करना चाहते हैं, कुछ भी मन में गुदगुदा आ रहा है कि सवाल ये करूँ तो प्लीज़ कॉमेंट करें। तो बस इस वीडियो में इतना ही। तो अपना ख्याल रखिएगा। Take care and bye.
I've been holding on for so long, I can't remember why.